प्राचीन मंदिर और प्रतीमाएं जो विसो भर में प्रसित हैं साथ ही कई सारे मंदिर और इस्थल हैं जो पौरानी कथाओं से सम्मंदित है उन्हीं में से एक है ढोलकर गनेश मंदिर धोलकर गनेश मंदिर इस मंदिर के पीछे कई दिल्चस्प पौरानी कहानी है कई रहस्य है जो आस्तग उल्जी हुई है दंतिवारा से 18 किलोमेटर बेलाडीला की पहाडी में 3000 फेट के उचाई पर मौजूद यहां मंदिर करीब 1000 साल पूरानी है विसे सग्यों का मानना है कि इस मूर्टी को नागवन सी सासकों के सासनकाल में लगभग 90 सताबदी के आसपस बनाया गया होगा धोलकर के गनेश प्रतीमा को ग्रेनाइड पत्थर से बनाया गया है यहां मूर्टी लगभग 3 फीट उचा है इस मूर्टी में गनेश जी ने उपरी दाय हाथ में फरसा और बाय हाथ में अपना तूटा हुआ दात पकड़े हुए है यहां ढोलकर गनेश मंदिर अपने आप में एक रहस्य लिए हुए है क्योंकि हां मानवबसाहड से कहीं दूर घने जंगलों के बीच 3000 फीट की उचाई पर मौसूद है इतने उचाई में इस मंदिर को इस्थापित करने का कारण आज तक रहस्य बना हुआ है कहते हैं जब परसूराम भगवान सियू से मिलना चाहते थे लेकिन गनेज जी ने अपने पीता के आग्या का पालन करते हुए उन्हें इंतेजार करने को कहा लेकिन परसूराम क्रोधित हो गए और इस तरह गनेज जी और परसूराम के मध्य युद्ध हो गया इसी दवरान युद्ध करते हुए धरती लोक में पहुँच गया यहां पर परसुराम जी के वार से गनेज जी का एक दान टूड गया ऐसा माना जाता है कि जिस जगह धरती लोक में युद्ध हुआ था वहिस्तल बेलाडीला की परवसरेनी है यहां मंदिर कुछ वर्ज पहले ही दूरदराज लोग के लिए आकर्शन का केंदर बना है सन 2012 में एक पत्रकार ने अपने फोटोग्राफी के मदद से इस आश्चर जनक मंदिर से लोगों को रूबरू कराया जिसके बाद से यहां कई सारे लोग धोलकर गनेश मंदिर के दर्सन कन्ने पहुंसते हैं और मंदिर के अलावा यहां खुपशूरत वादियों का भी लूपत उठाते हैं सन 2017 में कुछ लोगों ने इसे पहाड़ी से नीचे गिरा दिया था उचाई से गिरने की वज़ा से यहां 56 तुकडों में तूट गया था जिसके बाद इस्थानी और सरकारी करमशारियों ने मिलकर तुकडों को इकठा कर फिर से जमाया लेकिन आज तक इस प्राचिन मूर्थी के कुछ तुकरे नहीं मिल पाए जिसके कारण विसे सग्यों ने इसे मरम्मत कर फिर से ठीक किया निश्ची थी इस तरह की घटनाएं लोगों के दिलों में आहत पहुंचाती है उमीद करते हैं यहां वीडियो आपको पसंद आई होगी फिर मिलते हैं एक और रोचक वीडियो के साथ